हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम डिफरेंट तरीके की सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। यदि आप एक बार इस सब्ज़ी को घर में बना लेंगे तो रेस्टोरेंट जाना भूल जाएँगे। इतनी ज़्यादा ज़ोरदार ये सब्ज़ी बनती है, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फिर चलिए बनाते हैं। इस सब्ज़ी को आज हम बनाएँगे पनीर से। उसके लिए क्या करना है, एकदम थोड़े से पनीर मीन्स 200 ग्राम पनीर में ये सब्ज़ी आसानी से बन जाता है। यदि कभी आपके पास दूध फट गया हो तो उसमें विनेगर डाल के और अच्छी तरह से दूध को फाड़ के इस तरह से आप पनीर निकाल सकते हैं। और यदि आपके पास फ्रेश ताज़ा पनीर है वो भी ग्रेट करके ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, दो चम्मच बेसन लेना है। बेसन को सिर्फ कढ़ाई में इसी तरह से दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। यदि स्टार्टिंग में गर्म हो जाएगा ना बेसन तो दो से तीन मिनट में ये भुन जाता है। भुनने के बाद इससे भुनी भीनी खुशबू आने लगेगी। हलवाई लोग पनीर भुर्जी में बेसन ज़रूर से डालते हैं, इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है, तो आप भी इसमें बेसन ज़रूर से डालें। बेसन भुन गया है और बेसन से खुशबू भी आने लगी है, तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। बेसन को हमने एक बाउल में निकाल लिया है, तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा ऊपर किचन किंग मसाला। इसमें सिर्फ किचन किंग मसाला ही डालें। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। यदि आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है ना तो फिर आप पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। दो से तीन चम्मच दही डालेंगे। यदि खट्टा दही है ना तो फिर नहीं डालें, एक ही चम्मच डालें। दही और बेसन डालने से सब्जी का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है, तो आप इसमें ज़रूर से दही डालें। दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल डाल के अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अभी इसमें हमने पानी नहीं डाला है, पहले दही और तेल से ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद पानी डालेंगे। अब दही वाला कटोरी में ही थोड़ा सा पानी डाल देंगे और बस थोड़ा सा ही पानी डालना है। अब देख सकते हैं मैं थोड़ा सा डाली, अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये बेसन और मसाले का मिक्सचर रेडी हो गया। अब इसे साइड में रख देते हैं। एक कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तेल गर्म हो गया है, अब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। अब ये जीरा क्रैकल हो गया है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच छोटे में कट किया हुआ अदरक। अदरक को ग्रेट करके ना ले, काट के ले, काटा हुआ ज़्यादा स्वाद आता है। बस कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे कि हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए। अदरक का कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है। अब इसमें तीन मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे, जिसको हमने छोटे में कट किया है। इस पनीर भुर्जी की सब्जी में प्याज को लंबे में कट नहीं करें, बस इसी तरह से छोटे-छोटे में कट करें, बहुत ही अच्छी तरह से घुलता है। अब प्याज को भून लेंगे गोल्डन होने तक। देखिए अभी हल्का हल्का कलर चेंज हो गया है, थोड़ा सा और देर भूनेंगे प्याज।
अब ये प्याज भुन गया है, हल्का सा कलर चेंज हो गया है, बस इतना ही कलर हमें चेंज करना है। दो कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। प्याज टमाटर अच्छी तरह से भून गया, बहुत ज़्यादा ब्राउन कलर का नहीं करना है, लाइट कलर का ही रहेगा, बस उतना ही करना है। अब अच्छी तरह से तेल भी छोड़ने लगा है तो इसमें जो हमने बेसन का पेस्ट रेडी कर रखा था ना, और मसाला डाल के बस इसमें डाल देंगे और डाल के भूनेंगे। बेसन डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे। रेस्टोरेंट वाले लोग जो होते हैं ना, बस इसी तरह से बनाते हैं सेम, ये सीक्रेट है उनका। इससे इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है, इसीलिए डालते हैं। तब तक अब इस बेसन को भूनेंगे जब तक पूरा तेल छोड़ने नहीं लगता। अब बेसन टमाटर को लगातार पाँच से सात मिनट तक भूनते रहना है तेज़ आंच में। तेज़ आंच में भूनेंगे ना तो जल्दी भुना जाएगा। अब देख सकते हैं तेल पूरी अच्छी तरह से छोड़ दिया है क्योंकि हमने इसमें दही भी डाला था। दही आप किसी भी चीज़ में डालोगे ना तो तेल बहुत ज़्यादा छोड़ता है। अब इसमें डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्ची। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच कसूरी मेथी। अब इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मसाला पूरी अच्छी तरह से भुन गया है, पूरा अच्छा से तेल भी छोड़ने लगा है और इस मसाला को आप जितनी अच्छी तरह से भूनेंगे उतना ज़्यादा स्वाद आएगा। इसी स्टेज में हमें जो ग्रेट करके पनीर को रखा था उस पनीर को डाल देंगे। डाल के एक बार मिक्स करेंगे, अभी पानी नहीं डालना है। पनीर भुर्जी की खास बात यह है कि आपके पास थोड़ा सा भी पनीर है ना तो आप आसानी से बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है और अभी तो कलर आना बाकी है। अब इसमें पानी की जगह दूध डालेंगे आधी कटोरी। दूध से बहुत ही अच्छा टेस्ट, टेक्सचर दोनों आता है, तो हमेशा ये ध्यान रखना है। बस ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो। दूध डालने से क्या होता है, एक सब्जी में मिठास आती है, रिचनेस आती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अच्छी तरह से ये मिक्स हो गई। अब इसमें आधा चम्मच शक्कर डालेंगे। शक्कर टेस्ट को बैलेंस करता है, इसलिए ज़रूर से डालें, ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही। साथ में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी कटी हुई टमाटर। टमाटर को इस तरह से लंबे में कट करना है और थोड़ा सा उबला हुआ मटर। आप चाहें तो प्याज ऊपर से भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा लंबे में लच्छे में कटा हुआ। थोड़ा सा धनिया डालेंगे, हरा धनिया। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये पनीर भुर्जी की सब्जी बनके रेडी हो गई है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल, ढाबा स्टाइल। अब गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर पांच बार अपने तरीके से पनीर भुर्जी की सब्जी बनाते हो तो एक बार मेरे तरीके से बना के देखना। यदि एक बार आप बनाओगे ना तो बार-बार इसी तरीके से बनाना चाहोगे। इतनी ज़ोरदार ये सब्जी बन के रेडी होती है। आप एक रोटी नहीं, दो नहीं, चार रोटी एक बार में खाओगे।
और यदि आप ऐसी सब्ज़ी बनाओगे तो घर वाले रेस्टोरेंट जाना भूल जाएँगे। तो बस थोड़ा सा ग्रेट कर लेंगे पनीर। ये पूरी तरह डालना ऑप्शनल है, देखने में सुंदर लगता है इसीलिए डाल रहे हैं। आप पनीर की जगह चीज़ को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।